नमस्कार, बीबीसी न्यूज़ रूम में आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो आप देख पा रहे होंगे, महुआ मोइत्रा। बहुत स्वागत है आपका। इनको पहचान, इनके परिचय की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये टीएमसी सांसद हैं। पार्लियामेंट के भीतर तीखे सवाल पूछने के लिए, पार्लियामेंट से बाहर तीखे सवालों के जवाब देने के लिए जानी जाती रही हैं <laughs> और साथ ही कई सारे गंभीर मसलों पर अदालतों में अर्जियां भी देती हैं और जीतती भी हैं। बहुत बहुत बधाई हो आपको अभी जो रिसेंटली आपने कांवड़ यात्रा पे किया। और पिछले दिनों कैश फॉर क्वेरी मामले में पैसे लेके सवाल पूछने के आरोप में उलझी थी और फिर दोबारा जीत करके सदन में आई हैं। फिर एक ज़बरदस्त भाषण दिया आपने सदन में और इस बार तो पार्लियामेंट देखने में हम लोग को भी बहुत मज़ा आ रहा है। इससे पहले कि हम अपना पहला सवाल पूछे महुआ, यहाँ पर बीबीसी में काम कर रहे सात अलग अलग भाषाओं के सभी पत्रकार हैं, हिंदी, तमिल, तेलुगु, पंजाबी, गुजराती, मराठी, अंग्रेज़ी। तो सभी भाषाओं में लोग पूछेंगे, you can choose to answer, जिसमें भी आप सबसे कंफर्टेबल हो। हर तरह के सवाल होंगे और हम लोग को पता है आप सवाल सवाल पूछने से नहीं घबराती, ना बोलने से घबरा, जवाब देने से घबराती हैं। तो इस बार के पार्लियामेंट सेशन में आपको कैसा लग रहा है? हम लोगों को तो बहुत मज़ा आ रहा है।
हमें भी बहुत मज़ा आ रहा है। जैसे जैसे कि आपने कहा कि हमारे यहाँ देखिए 2014 से हमारे जो कॉलीग्स हैं पार्लियामेंट में वो कह रहे हैं कि एक स्टेडी डिटीरियोरेशन हो, हुआ जा रहा था और 19 में जब हम पहले बार चुन के आए उसके बाद उसके पहले हम एमएलए थे, तो 19 में जब मैं, मैं पहले जब एमपी बन के आई तो जो एक इम्बैलेंस था पार्लियामेंट में, जैसे उनके पास बीजेपी के पास 303 सांसद वो अकेला खुद के सिंबल पे जीते हुए थे और प्लस एलाइज उसके पास थे and we were really in a minority, the opposition was in a minority. तो अब जो पार्लियामेंट है इट्स अ रियल पार्लियामेंट, क्योंकि बीजेपी के पास 240 सांसद है, इंडिया अलायंस के पास 234 है, बीजेपी के जो एलाइज है टीडीपी 216 और जेडीयू 12। अगर आप देखें तो वो they have not joined NDA for love, they have joined it for pure give and take. और वो गिव एंड टेक जो भी हो, पार्लियामेंट के अंदर टीडीपी के सांसद ना तो जेडीयू के सांसद, they are not very voluble, they are not very aggressive. So basically it's 240 versus 234। अब हमारे जो 234 है उसमें आप सांगली का इंडिपेंडेंट जोड़ लीजिए, आप लद्दाख का इंडिपेंडेंट जोड़ लीजिए, आप दो तीन और जो सिंगल पार्टीज जीत के आए हैं वो हमारे साइड पे ही है।
जी
तो बेसिकली इट्स 240 वर्सेस 240। अब अगर आप इसमें क्वालिटेटिवली आप देखिए तो the we are used to being in opposition, we are used to fighting. अब अब जो दो सौ टू थर्टी फोर इस साइड में है वो तो सब लड़ाकू है, राइट?
जी हाँ, मज़ा तो आ रहा है बहस देखने में।
तो इसीलिए मजा आ रहा है।
हम लोग को, पत्रकारों को इस ये देखने में अच्छा लग रहा है कि जिन मुद्दों पर बात हो रही है उसमें एक बहस हो रही है।
मैंने बहुत सॉरी बहुत लंबा आंसर दे दिया, सॉरी सॉरी एनीवे
नहीं नहीं <laughs> नहीं, तो मुद्दों पर बात होने से पार्लियामेंट का मज़ा है और सही बात है, सवाल उठ रहे हैं।
राइट।
पर इससे पहले कि हम दूसरे लोगों से सवाल के लिए जगह खोलें। हम बस आपसे पूछना चाह रहे थे कि एनडीए को तो आप कह रहे हैं कि वो फ़ायदे के लिए आए, पर आपका क्या स्टैंड है? आप लोग हैं इंडिया ब्लॉक में? TMC is part of India bloc और not? It's very confusing.
200 200%, not at all. Why is it confusing? Why is the, okay, how is it, how is it confusing?
आप कभी सामने आकर नहीं दिखता है।
We are, we were everywhere. We were part of, we are part of, very much a part of the India bloc. Only in the state, just mm. the Congress and the left are part of the India bloc. Congress and the left fought separately in uh, Kerala. Congress and the AAP were part, are part of the India bloc, but they fought separately in Punjab.
पर जब इंडिया ब्लॉक की मीटिंग होती है महुआ, तब फिर कई बार नहीं भी आते हैं।
सब कुछ आते, क्यों नहीं आते?
ये
नहीं नहीं नहीं, ऐसे कोई, ऐसे कुछ नहीं है।
कम से कम हम लोग जो दूर से देख रहे हैं ऐसा लगता है कि आप हैं भी, आप नहीं भी हैं।
देखिए मीडिया, देखिए देखिए every media, there is no, we have 29 MPs. India bloc की जो भी मीटिंग्स हो रहे हैं, every every time we are going to the meeting, there is no question of it. We are fighting unitedly, it is very much.
नहीं, अभी जैसे
अब हमारे जैसे अखिलेश यादव जी आए हमारे ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई मीटिंग के लिए, so there is no question of not going anywhere. In the morning meetings everybody is doing, it's a united strategy.
पर नीति आयोग की मीटिंग में जैसे कि बहुत सारे इंडिया अलायंस के लोग नहीं गए, आ, लेकिन ममता बनर्जी गई।
हाँ, ममता जी गई और when they didn't give her a chance to speak, she came out, and when she came out, Uddhav ji spoke and said this should not have happened. Stalin Saab tweeted and said that this should not have happened. So there is no question of that. She wanted to go there to bring up a point. देखिए, we are democratic. We are democratic. Even within the India bloc, everyone's allowed to have different points of view.
महुआ, बस टेकिंग अ क्यू जो भी आपने कहा कि uh, आपका जो अलायंस है वो कम्प्लीटली डेमोक्रेटिक है, अलायंस के अलावा तृणमूल कांग्रेस कितनी डेमोक्रेटिक है?
Uh, मैं यहाँ पे बैठी हुई हूँ और मैं मैं एक so to speak non traditional politician हूँ। ना मेरे पास कोई long legacy of family politics है, ना मेरे पास कोई हज़ार करोड़ का बिजनेस है। I was a lateral entry into politics. मैं एक सिंगल वुमन वुमन हूँ जो अपने हिसाब से लाइफ जीती हूँ। मेरे फर्स्ट टर्म एमपी के लास्ट में आपने देखा एक कॉन्स्पिरेसी करके they you know expel me from parliament wrongly when uh, everybody, uh, when Mr. Adani was telling everybody that uh, Mamata Banerjee is not going to give her a ticket, uh, where Mamta, where even if she gets a ticket, she's not going to win. Her own party doesn't like her. So in, if this was not a democratic party, there are many times where I have said something which I believe to be correct, which that not, may not necessarily be the voice of everybody in the party. But the fact that we are all together in this party and the fact that we have all fought together under Mamata Banerjee's leadership and come back with 29 MPs just shows that Within, I think in India, I've been in the Congress also. And I think TMC is not only democratic, it actually celebrates diversity.
आपने कहा they are together not for love. So you are together, is it for love or for something else?
Uh, we are together for the love of democracy, and we are together because we realize that ultimately we are political parties that believe in ideology. And the ideology basically is to save the country and to save the constitution. Now, I'm not saying that every politician is Mother Teresa and we are all here for some great social service. That's not the point. We, have, we may all have little chinks in our armor also. But the main point is that we are all driven by, for saving the soul of India and for the const- for constitutional values. And we realize that if this BJP were to continue the way it was, there would be nothing left of India as we know it. Because every minute, every pillar of democracy, the media is already gone. The judiciary is very shaky. Every single statutory and constitutional body has been taken over by the Gujarati mafia. So what was going to be left in this country if we didn't step in? So yes, we are united by our love for democracy, but we are also united in this desire to save this country before it was finished.
Sanjay.
So the India Alliance is the primary opposition alliance. You're a member of it.
Yes.
Uh, Rahul Gandhi is the opposition leader. Is he the natural leader of the India Alliance? Is he acceptable to you as the leader of the alliance?
Look, uh, he's the leader of the opposition. We've spent uh, 10 years uh, without an LOP because we didn't, no single party had the numbers. So it is a matter of great joy to all of us that we in the opposition have got the numbers this time, and uh, uh, one party has got 100 seats, that we have got a leader of the opposition. And uh, he's a leader of the opposition. We are all in the opposition. So there's no question of, you know, uh, being dissenters.
But no, no. I'm asking, is he the leader of the India Alliance? There's a difference.
The India Alliance doesn't have, it doesn't have a convener. So every meeting is chaired by representatives of each party who together make up the India Alliance. There's no one leader of the India Alliance. There's no one convener. We've never had that.
And that's not a weakness, not having a single...
Not at all, not at all. That's our strength. It's that every time we, our, our ideologies and the parties are together, it doesn't depend on any one individual.
Okay, next. Okay, Rajesh.
Nationally speaking,
Hindi में सवाल पूछिएगा।
ठीक है, तृणमूल कांग्रेस की तरफ से अगर राष्ट्रीय राजनीति में बात करें तो सबसे ज़्यादा विजिबल चेहरा और ख़ासतौर पे पार्लियामेंट में आपका रहा।
<laughs>
इस बार की इस पार्लियामेंट में हमने देखा जिस तरह से अभिषेक बनर्जी ने बोला, जिस तरह से उन्होंने भाषण दिया, और वो काफ़ी दिलचस्प भाषण था और उसकी भी वैसी ही चर्चा हुई जैसे आपके भाषण की होती है। अभिषेक बनर्जी ममता बनर्जी के भतीजे हैं, अभी तृणमूल कांग्रेस में लोकतंत्र की बात हम कर रहे थे, बहुत सारे लोग अभिषेक बनर्जी को नेचुरल इनहेरिटर, उत्तराधिकारी के तौर पर देखते हैं। आप कैसे देखते हैं अभिषेक बनर्जी को?
देखिए, अपनी काबिलियत, क्या कहते हैं आप हिंदी में काबिलियत, अपने हमारे देश का जो अब जो राज राजनीति है, अगर कोई काबिल नहीं है और उसमें काबिलियत नहीं है तो दुनिया का किसी भी शक्ति उसको कुर्सी में बैठा के नहीं रख सकता है, ठीक है।
हम्म, काबिलियत ही बोलते हैं।
In Bengali we have a saying कि स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि सिंहासन के कोनो अयोग्य व्यक्ति कोनो सिंहासन के धरे रखते पारे ना। And if you are capable तो there is no force in the universe that can prevent you from getting your space. That is very true in politics. बहुत सारे नेता के डॉटर्स, सन्स आए गए पर रह नहीं पाए, right? So in this case Abhishek 2014 में एमपी बनाया था, 19 में जीता है, 24 में जीता है। He is general secretary of the party. अगर उसमें ये काबिलियत नहीं होती तो वो बार बार के ना जीत के आता और ना हमारा पार्टी उनकी ऑर्गेनाइजेशन लीडरशिप के अंडर में 29 सीट्स भी लेते। So there there is no question of natural inheritor. ऐसा नहीं कि अभिषेक आसमान से टपका और ममता ने कहा जाओ आप मेरे इनहेरिटर हो, आप मेरे वारिस हो। There is nothing like that. He is a third term MP. He has been a no, I'm a second I'm a second term MP and I'm district president.
So are you, Mahua, so are you. You know, that's fine, but आप आप
I'm district president of the party. I'm second term MP.
लेकिन
I'm a general secretary in the party. I'm spokesperson of the party.
नहीं, हमको लगता है इतनी ईमानदारी से हम लोग को ज़रूर एक्सेप्ट करना चाहिए कि एक जो परिवारवाद का इल्ज़ाम हम दूसरे पार्टियों पर लगता रहता है, अभिषेक बनर्जी एक नेचुरल इनहेरिटर क्यों हो? आप जैसी महिला जो इतनी
वो किस किसने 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 कहा वो नेचुरल इनहेरिटर है? वो इनहेरिटर उसमें इनहेरिट वो माहौल तो आप बनाते और बीजेपी बनाते हैं, जिनके 20 कैबिनेट मंत्री, जिसके 20 नेचुरल इनहेरिटर कुछ नहीं होता, अपने काबिलियत में अगर इनहेरिटर होता, अगर वो इस बार जीत के नहीं आता, ममता बनर्जी जाके तो सात लाख बार अपना बटन दबा के डायमंड हार्बर में उसको जिता के नहीं आई है, हाँ कि ना?
नहीं, एक जो माहौल बन रहा है ना, तो वो नहीं है, वो इनहेरिटर नहीं है, कुछ नहीं होता है। तो आ हम्म हम्म नहीं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन लेकिन वो ममता बनर्जी के भतीजे हैं महुआ, तो उनको वो तो एज मिलता है।
नहीं नहीं, ममता बनर्जी और एक मिनट एक मिनट, तो अगर ममता ममता बनर्जी के भतीजे हैं, ममता बहुत सारे सन्स एंड डॉटर्स हार जाते हैं, हाँ कि नहीं?
पर हारने के बाद उनको चांस भी तो मिलता रहता है ना, आपको मिलेगा चांस जैसा अभी अभिषेक बने।
ऐसे नहीं होते। नहीं नहीं नहीं, चांस क्यों नहीं मिलेगा?
चलिए अच्छी बात है, अगर मिलेगा तो यही बात हम लोग जानना चाह रहे हैं।
क्यों क्यों नहीं मिलेगा? क्यों नहीं मिलेगा? मैं मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट थी, मैं फिर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट नहीं थी, फिर मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट वापस आई, मुझे एक्सपेल में किया गया, मुझे जिस जिस तरीके से मुझे एक्सपेल किया गया और जिस तरीके से इंडिया में अदानी और उनके मीडिया माहौल क्रिएट किए, कोई और होता तो शायद मुझे टिकट नहीं देते कि why there hundred people to give ticket, मैं क्यों इस कंट्रोवर्शियल कैरेक्टर को टिकट दूं? ममता बनर्जी टिकट दे, हम जीत के आ गए। तो इससे ज़्यादा डेमोक्रेसी किसमें है?
तो आप ये तो आप ये कह रही हैं कि तृणमूल कांग्रेस में नेतृत्व के लिए ममता बनर्जी के बाद जो भी होगा वो एक मुकाबला होगा, और वो मुकाबला अब
नहीं, मुकाबला कुछ नहीं है। Mamata Banerjee is the party, is Mamata Banerjee is the chairperson of the party, Abhishek is the national general secretary of the party. That is the system in any party.
जो slip of जो स्लिप ऑफ टंग है Mamata Banerjee is the party, आपने अभी जो आपके मुंह से अभी
हाँ,
ममता बनर्जी the party आपने कहा,
जो निकला हम उसको वैसे माने या आप
ममता बनर्जी, ममता बनर्जी, हमने क्या कहा?
ये आपने कहा, हमने सुना।
Of course, she's, of course Mamata Banerjee is the party. इसमें slip of tongue क्या है? Mamata Banerjee started the party. This is no slip of tongue, please.
आपने कहा कि काबिलियत है इसलिए वो जो भी काबिल होगा वही सत्ता पे रहेगा, उसी की कुर्सी होगी। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ बस, नरेंद्र मोदी की का, क्या काबिलियत है कि वो पिछले तीन टर्म से प्रधानमंत्री, आपके हिसाब से उनकी क्या काबिलियत है?
देखिए, नरेंद्र मोदी का जो एक है, he appeals to the basest in us. इसको हिंदी में आप क्या कहते हैं पता नहीं। देखिए, हर हर शख्स के अंदर एक there is a nobler side and there is a baser side. इसको आप हिंदी में ट्रांसलेट कीजिए, आप बताइए क्या कहते हैं?
हम्म, मतलब नोबलर साइड बेसर साइड, ये बहुत ही मुश्किल अंग्रेजी आपने बोल दिया।
अच्छा, अब एक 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 में अगर हम हिंदी में कुछ गलत शब्द बोल दें तो फिर ठीक नहीं होगा। हम अंग्रेजी में बोल रहे, there is a nobler side and there is a baser side.
नहीं नहीं, आप अंग्रेजी बोलिए। हाँ जी जी।
So baser side जो है वो सबके अंदर होता है, वो हम थोड़ा दबा के रखते हैं, राइट? जैसे ऐसे नहीं है कि हमारे देश में सब लोग ऐसे ऐसे, हमारे फैमिलीज में भी कोई लोग होते जो सोचते हैं, जिनके पास ये सोच है कि मुसलमान गंदे हैं, मुसलमान के पास बहुत सारे बच्चे होते हैं, मुसलमान ये है, मुसलमान वो है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि वो कभी मुसलमान से मिक्स भी नहीं किया हो, मुसलमान के साथ उनके कोई आना जाना भी नहीं है, पर उनके पास ये गलत फहमी में वो रहते हैं। पर 20 साल पहले, 10 साल पहले वो ये खुले फोरम पे ये कह नहीं सकते थे, राइट? नरेंद्र मोदी जैसा आदमी आके ये ओके कर दिया कि आपके अंदर जो भी ये सब बेसर इमोशंस थे वो आप अभी खुलेआम कह सकते हो। और not only that, you can feel superior to somebody, right? So this is the negative energy that Narendra Modi channelized very effectively. ये काबिलियत उसमें है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी और पॉपुलिज्म में एक फर्क है। जो एक लीडर है वो पॉपुलर हो सकता है, पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी फॉलो करना है। Narendra Modi taught us how to become popular without following constitutional morality, right? So ये जो है ये उसकी काबिलियत है।
पर तीसरी बार कोई व्यक्ति, कोई पार्टी अगर जीत कर आए और सबसे बड़ी पार्टी बन के आए तो तो उसको कुछ तो आप क्रेडेंस दे सकती हैं।
अच्छा, मैं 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 अच्छा, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
आप एंटी मोदी हैं, ये बहुत स्पष्ट है।
आप दो बार जीत के आए, 303 लेके दिन की जीत के आए, तो आप if you see Hitler, you see the right of the rise of fascism everywhere. If you see, अगर आप देखें सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, ये 1939 से 1945 सेकेंड वर्ल्ड वॉर चला था, पर ये जो ज्यूज के अगेंस्ट में जो मूवमेंट था ये 1911 1912 से शुरू हुआ था जर्मनी में। तो ये जो 30 साल 4 साल थे, this saw the rise of Hitler. He only got stronger and stronger and stronger. 19, from 1935 to 1945, ये 10 साल तो हिटलर का राज था।
पर वो जर्मनी है, ये भारत का लोक लोकतंत्र है ना,
अगर आप देखते न, एक एक फैशिज्म फैक्ट क्या, क्या लोकतंत्र है?
तो लोकतंत्र ही तो आपको दोबारा लेकर के आया ना।
तो वहाँ, वहाँ तो वहाँ पे तो एक मिनट, वहाँ पे तो हिटलर भी जीते। टर्की में इलेक्शंस नहीं होते क्या? एक मिनट, टर्की में इलेक्शंस नहीं होते क्या? रशिया में ऑन पेपर डेमोक्रेसी नहीं है क्या? इलेक्शंस नहीं होते क्या?
तो आप ये कह रही हैं कि भारत का आज का लोकतंत्र,
प्रॉब्लम क्या है कि फैशिज्म, अगर फैशिस्ट, जो भी फैशिस्ट आइडियोलॉजी है इसी तरह चलता है। This is an elected autocracy.
लोग
Bharat में भी ऑन पेपर डेमोक्रेसी आप ये कहना चाहती हैं?
नहीं नहीं, अब, अब जो देखिए ये रिजल्ट देखिए, आप लोग, भारत के लोग बहुत पेशेंट हैं, बहुत, भारत के लोग बहुत पेशेंट हैं।
नहीं, जैसे आप जो एग्जाम्पल दे रही हैं जिन देशों का।
2014 में वो पहले जीत के आए थे, 2019 में 5 years people said you know ये we lot of things don't look right, पर ठीक है 5 साल इनफ नहीं है और 5 साल टाइम इनको देते कि पता नहीं ये ठीक हो जाए, ठीक ये वो ठीक हो जाए, और 5 साल टाइम दिया। अब if you see their results from what they were to 240, इनको मेजोरिटी नहीं मिला है। आप लोग क्या कह रहे हैं कि 3 बार प्रधानमंत्री होके आए? ये पूरा इलेक्शन सिर्फ मोदी पे चला था। Modi was the only candidate. हर जगह, हर बूथ पे, हर वोट मोदी के नाम पे इन लोग ने मांगा है। और उस तरह अगर आप देखें तो इनको, इन लोग ने हारा है। Modi has lost, Modi has not won.
बहुत, जब मोदी जी की बात होती है आप सचमुच में नाराज हो जाती हैं।
मैं नाराज नहीं होती हूँ, एकदम भी नहीं।
मतलब आ, हम बस ये पूछना चाहते हैं, कभी मुलाकात हुई आपकी, कभी ऐसा वो बोले हो कि क्या भाई महुआ क्या बात है, इतना नाराज क्यों होती हो तुम?
वो किसी को पूछते आपसे, आपसे किसी, हम आपको पूछते हैं, आप, आप, वी आर, आप, हम आपसे पूछते हैं।
<laughs> मतलब ऐसा कभी कोई मौका हो?
और ये आप लोगों को भी सोचना चाहिए, आप भी मीडिया है, आप लोगों को सोचना चाहिए। आप में से किसी ने, किसी ने, बहुत प्रधानमंत्री इंडिपेंडेंट इंडिया में आए, बहुत लोगों के साथ चाय पानी पे बुलाते थे, वाजपेयी जी समोसा चाय पे बुलाते थे, घर पे आते थे, मिलते थे। मनमोहन सिंह के टाइम पे आप लोग प्लेन में जाते थे, मिलते थे, कहते थे हेलो हेलो संगीता जी, हेलो नितिन जी, आप कैसे हैं? मोदी जी कभी आपसे मिले? मैं तो कुछ भी नहीं हूँ।
नहीं, हम लोग से तो नहीं मिले हैं, मतलब
अरे हम तो मैं क्या हूँ जो हमसे मिलेंगे?
आप तो सांसद हैं।
मैं क्या हूँ, मैं क्या हूँ जो हमसे मिलेंगे?
<laughs> अच्छा, नहीं नहीं आप नहीं हम इसलिए बोले कि बहुत सारे सवाल है, फिर आपको रुकना पड़ेगा।
आ, नहीं, नहीं, आप आ, अच्छा अच्छा मत कीजिए, आप पूरा सुनिए, क्योंकि आप नहीं नहीं नहीं, बहुत सारे सवाल रहने दीजिए, इस सवाल का आंसर बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
अच्छा बताइए।
महुआ, क्योंकि आप उसी संसद में बैठती हैं जहां मोदी जी।
जी जी, तो, तो अरे भाई आप तो इसी बीट को कवर करते हैं, आप तो
नहीं, पर इक्यासी लोग, इक्यासी इंटरव्यू या अट्ठासी इंटरव्यू उन्होंने इस बार दिया है, हम लोगों को नहीं दिया, बीबीसी को नहीं दिया है।
अच्छा अट्ठासी इंटरव्यू आप, आप लोगों को नहीं दिया, और अट्ठासी इंटरव्यू जो दिए वो बिना टेला बिना बिना टेलीप्रॉम्प्टर का, बिना प्री स्क्रिप्टेड, जो वो आप लोग जानते हैं, ये सच्चाई है, जो भी क्वेश्चंस है वो भी आते हैं, जो आंसर है वो भी जाता है, कौन कैसे किस तरह बैठेगा, किस तरह पूछेगा सवाल, किसके बाद किए, ये भी पीएमओ से आता है, फिर ही जाते हैं। तो मोदी जी ने तो किसी के साथ बात नहीं किया, किसी को नहीं पूछा कि संगीता कैसे हो, तो क्यों मुझ, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, हूर की परी हूँ जो मोदी जी बोलेंगे हेलो महुआ कैसे हो।
<laughs> नहीं, हूर की परी तो नहीं है, पर आप, आप सुनिए, आप, आप वो हैं जो कि जिन, जिनसे मिलने के लिए हम लोग सब इतनी देर तक इंतजार कर रहे थे, और एक सवाल हम पहले इसका लेंगे।
I am waiting for that day, पर वो डेट अभी तक आया नहीं, आया नहीं है वो date.
तो उन्होंने कहा है कि <laughs> so she, she has sent me a text, she saying she is, I mean Mahua as a female politician, not the usual lady with sari and pallu on her head.
Anagha, hello Anagha, sorry sorry for the delay, बताइए। yes,
Uh, she has very different image and had faced character assassination for it. मतलब हिंदी में हम बस ये बोल दें कि महुआ मोइत्रा कोई एक टिपिकल uh, पॉलिटिशियन नहीं है जो कि साड़ी और पल्लू सर पे रख करके आए हैं, वो बहुत ही एक बिंदास और ऐसी महिला है जो कि अपने बिंदास पने के कारण कई बार उन पर uh, उनके कैरेक्टर असैसिनेशन भी होते रहे हैं। How hard it is for her to be her true self and not fall in the trap of ideal Indian female politician's image. मतलब इनके लिए कितना मुश्किल है जो एक स्टीरियोटिपिकल इमेज है आ, महिला राजनेताओं की, उससे अपने आप को बचाए रखने के लिए।
देखिए ये मेरे लिए मुश्किल नहीं है, ये मेरे लिए आसान है, क्योंकि अगर मैं कोई डबल रोल प्ले करती, राइट, अगर मैं, अगर मुझे हर इलेक्शन के पहले जाके गुफा के अंदर कपड़े खोल के एक धोती पहन के गुफा के अंदर बैठना पड़ता तो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता। तो मैं ऐसे फॉल्सहुड में जाती ही नहीं हूँ, मैं जो हूँ सो हूँ, तो मेरे लिए बहुत ईजी है। I am not leading a double life. मैं तो ये सोचती हूँ मेरे लिए तो बहुत ईजी है।
आपके लिए ईजी है, पर आपके साथ जो वो पाँच सौ बयालीस दूसरे सांसद हैं, जिसमें ज़्यादातर इस बार तो और भी कम महिलाएं हैं पिछले बार से भी, आपको कभी वो एक तरह से जज करते हैं, वो आपको परेशान करता है? क्योंकि ये हम लोग हर के वर्क स्पेस में होता है ये।
नहीं, मैं देखिए, हम एक ब्यूटी है पार्लियामेंट में ना, आप हम, हम हमारे कॉलीग्स के वेलबींग और कॉलीग्स के आ, वोटों पर जीत के तो नहीं आते।
हम्म।
पार्लियामेंट में जो एटमॉस्फेयर होता है ना, वो बड़ा ही कन्विवियल होता है। ऐसे बहुत सारे जो बीजेपी के लेडीज़ है, they are all, we are all friends, हम कैंटीन में बैठते हैं, खाते हैं। और अभी मुझे ये एक चीज़ मुझे ख़राब लगता है कि ये नया जो पार्लियामेंट बिल्डिंग बनाया है वो मोदी जी और बीजेपी ने बहुत सोच के बनाया है। उन they don't want us sitting together. पहले जैसे सेंट्रल हॉल था, आप लोग मीडिया भी आते थे सेंट्रल हॉल में, और we used to all sit together सबके साथ। मैं राज्यसभा में कित, कितने लोगों को जानती हूँ, क्योंकि उन्नीस साल से चौबीस साल मैं सेंट्रल हॉल से उनमें। अब जो नए सांसद आए हैं वो कभी राज्यसभा से किसी के साथ उनकी दोस्ती नहीं होगी, क्योंकि राज्यसभा अलग है, लोकसभा अलग है और उनके कैंटीन्स अलग है। बीच में you can go for years without ever meeting anyone. तो हमारे जो ये जजिंग वाली जो आप कह रहे हैं, ये रिलेशनशिप संसद भवन में कभी, संसद भवन में कभी था ही नहीं और सांसदों के बीच में कभी था ही नहीं। इनफैक्ट जो हमारे विमेन सांसद है, we have a great relationship, we all laugh, joke, we have lunch together, party together, it's a wonderful atmosphere, जैसे आपके वर्क स्पेस में है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं।
जी जी जी, चलिए गुड। तनिषा गुड।
अ, जैसे आपने मोदी जी के बारे में काफ़ी कुछ कहा है, राहुल गांधी को आप भारत की सियासत में कहाँ देख रहे हैं और ये जो बदले बदले राहुल हैं वो आपको कैसे लग रहे हैं?
देखिए, राहुल गांधी के ऊपर मुझे कुछ कहना actually it's not fair and शोभा नहीं देता, frankly speaking, because I am in a different party, he is in a different party. Uh, so it's not fair for me to, you know, comment on him. I can comment on Mr. Modi because he's my prime minister and we are, we are fighting against him. But as far as Rahul ji is concerned, I think he's, uh, you know, I think he's a uh, wonderful and brave, brave person.
देश की सियासत में उनका कद काफ़ी ऊंचा लग रहा है ना उस हिसाब से।
क्यों नहीं हो, क्यों नहीं हो, लड़के आए हैं, क्यों नहीं हो? नहीं, राहुल गांधी को आप लोग ने भी जो एम्पलीफाई किया है, आप लोग मतलब देश का जो मीडिया है, पप्पू है, बेकार है, ये है, वो है, मतलब खुराक बन गया था मजाक का बहुत साल से। अब आप देखिए 6000 किलोमीटर तो वो चल के आए ना, बीजेपी के कौन सा सांसद चल सकते थे 6000 किलोमीटर, राइट और रॉन्ग? अब एक one thing about Rahul Gandhi is he is what he is, he is standing there and saying what it is. He is not bowing down, he is not changing himself, he is not playing soft Hindutva, and he is fighting them on their own, own territory. So BJP क्या समझती है? बीजेपी समझती है कि सिर्फ वही हिंदू है और उनका जो हिंदुत्व है कोई उसके बारे में nobody can enter that territory. अब Rahul Gandhi has said, I'm going to enter that territory. All of us have said this is not your territory, right? सब नरेंद्र मोदी हिंदुत्व नहीं है, हिंदू नहीं है, मतलब Narendra Modi doesn't speak for all Hindus. RSS Hindu समाज नहीं है, नरेंद्र मोदी हिंदू समाज नहीं है और सिर्फ बीजेपी हिंदू समाज नहीं है। ये सच्चाई, ये सच्चाई जो हम सब जानते हैं, वो he has stood up and said it.
Rahul Gandhi की बात हो रही है तो वो काफ़ी समय से Caste Census का
मुझे ममता बनर्जी के बारे में पूछे ना, मुझे राहुल गांधी के बारे में क्यों बार बार पूछ रहे?
मैं मेरा सवाल मेरा सवाल टीएमसी मेरा सवाल टीएमसी से ही जुड़ेगा कि राहुल गांधी लंबे समय से Caste Census की मांग उठा रहे हैं।
आप कांग्रेस के किसी को लाइए तो बड़ा, हाँ
उन्होंने अभी बजट बनाने वाली टीम की भी कास्ट की बात की संसद में, तो टीएमसी का इस पे स्टैंड क्या है?
हाँ।
और क्या जैसे बिहार ने खुद करवा लिया कास्ट सर्वे, टीएमसी बंगाल में ऐसा करवाएगी?
टीएमसी का stand, the Mamata Banerjee has made it very clear, and in the forthcoming days we will make it even clearer. This is something that the party takes a stand on.
अगर कोई हम में से बनना चाहे पॉलिटिशियन, एक एडवाइस कि हम किस पिटफॉल्स से अवेयर रहें।
पॉलिटिक्स में जो एक अजीब चीज़ है कि आप सबसे स्मार्ट हो सकते हो, आप सबसे हार्ड वर्क कर सकते हो, पर आपके पास वाला आपसे कम बुद्धि हो सकता है उसके पास, आपसे कम काम कर सकता है, पर वो आगे निकल जाओ और आप पीछे रह जाओ। तो ये जो two plus two doesn't equal four, four in politics. ये पॉलिटिक्स ये बहुत अजीब सा एक प्लेइंग फील्ड है और आप, आपको ये मान के चलना पड़ेगा। You can't sit and say कि I am smarter than that person, मैं तो नाइन्टी नाइन्टी टू से हूँ, उनको टिकट मिल गया, मुझे टिकट नहीं मिला। आप सोच सकते हो मैं तो कॉन्स्टिट्यूंसी में रहती हूँ, आई डू एवरीथिंग, मैं तो सुबह से शाम काम करती हूँ, मैं साठ हज़ार से जीत रही हूँ और कोई देखो कोई आई एक्ट्रेस वो तो जीत गई साढ़े तीन लाख से। आप ये नहीं पूछ सकते हो। If you do this you will go mad. You have to play by, by say do your best and accept the ground for what it is. ये ग्राउंड में टू प्लस टू फोर नहीं होता है।
पॉलिटिक्स में शायद एक चीज़ और होती है कि धोखे बहुत ज़्यादा मिलते हैं। आ, आपके आपके साथ जो हुआ आ, पिछले पार्लियामेंट सेशन में कि आप कैश फॉर क्वेरी एक एक आरोप आप पर लगा और आप ही के जो करीबी लोग हैं उन्होंने भी उसमें बयान दिया। अब या तो ये सच हो सकता है या एक बिट्रेयल हो सकता है। आप कह रही है कॉन्स्पिरेसी थी, तो did you feel betrayed by your own friends?
I don't feel like, see, this question is what are we playing? What, what am I playing? Where am I and what are the stakes? I'm in the Parliament of India. मैं पाँच, five hundred forty three में से एक हूँ। लास्ट पार्लियामेंट में out of seventy eight I was one, right? Who am I fighting against? I'm fighting against Modi, the BJP, and I'm fighting against the most powerful businessman in India who is backed by Mr. Modi. I've taken them on head on in Parliament. So what do you expect? That I'm going to get flowers or bouquets everywhere, right? There is always a price to pay. The pr- question is, you can't control what happens. You can only control how you deal with it. तो ये betrayal, betrayal मैं सोचती भी नहीं हूँ. Whatever happens, happens. How have I dealt with it?
But those were your friends only, that is जिन्होंने बयान दिया कि हाँ ऐसा है कि कैश फॉर क्वेरी।
But who were my friends? Who were my friends? तो वो तो बयान तो कोई भी दे सकता है, बयान तो पैसा खा के कुछ और करके कोई भी दे सकता है। Question is, have they been able to prove it? वो क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं कि प्रोसेस इज द पनिशमेंट, कि आपको इतना परेशान कर दे कि आप आके नेगोशिएटिंग टेबल में बैठ जाओ। पर मैं, मैंने तो कुछ किया ही नहीं, तो मुझे तो नेगोशिएटिंग टेबल में बैठना ही नहीं है, आपको जो करना है करो, सीबीआई करना है, ईडी, ईडी करना है, घर से निकाल दिया करो।
तो आप कह रही थी ममता जी के बारे में पूछे सवाल, तो ये बताइए आप अडानी के बारे में खूब खुल के बोलती हैं, आप क्रोनी कैपिटलिज्म के बारे में, और आपकी पार्टी भी बोलती है, वो बड़े उद्योगपतियों के खिलाफ बोलती हैं। फिर ममता जी की ऐसी क्या मजबूरी थी अंबानी जी इस, की, के बेटे की शादी में नहीं भी जाती तो चलता?
तो क्या है, मा-, मान लीजिए कि क्योंकि ऐसा कहीं नहीं हो सकता है कि कोई पॉलिटिशियन किसी के साथ, um, uh, he is an investor in our state. Reliance is a big industry in our state. He has come and personally invited the chief minister. As the chief minister, why would she not go?
There is no problem. Why should she not go?
No, it's also about symbolically, you know, taking a stand.
No, why, why, why should she not go? Why should she not go? What, I mean, she, he's an investor in our state. She has a good relationship with him. Why should he not go?
Uh, महुआ, मेरा सवाल more related to the Mahua Moitra the individual, not the Mahua Moitra politician. पिछले एक साल में हमने देखा कैश फॉर क्वेरी जो भी हो और कैरेक्टर असैसिनेशन देखा। So I just wanted to know for you personally, how painful and how stressful was this battle? Hmm. A battle against all the odds in, as a single woman, as you have said, in a misogynist society, and how long you can sustain this? What do you think?
I've sustained it. I can sustain it forever because, you know, I've said this in an interview before, ki I didn't, I don't have the luxury of backing down. Because if I was just, um, अगर मैं अकेली सिर्फ, मैं बहुत सारे uh, women, बहुत सारे महिलाएं, बहुत सारे युवा मेरे तरफ देखते हैं कि एज अ फाइटर। तो अगर if I stop fighting and I stop standing up, अगर मैं हौसला खो देती, अगर मैं हिम्मत खो देती, तो मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग जो मेरे तरफ देखते हैं हौसला के लिए, हिम्मत के लिए, I would be letting them down. So for me it is a question of fighting to the finish.
जब आप तृणमूल कांग्रेस की बात करें और वेस्ट बंगाल की बात करें तो जिन जिन आरोप आप, जो जो आरोप आप बीजेपी पे लगाते हैं, बहुत हद तक, चाहे वो हिंसा का हो, चुनावी हिंसा का हो, टर्न कोट्स का हो, कई सारी बातें ज़मीन पर जा कर के उनमें से बहुत सारी बातें सच दिखती हैं, वेस्ट बंगाल में भी होती हैं। आपकी अपनी पार्टी के कई सारे लोग, आपके चाहे सिंपथाइज़र हों या किसी तरह से जुड़े हों, महिलाओं के ख़िलाफ़ हो रही हिंसा में उनको कई बार पाया गया है। कई सारे ऐसे डिस्टर्बिंग वीडियोस आते हैं वेस्ट बंगाल से, चाहे वो संदेश खाली का मामला आया हो, स्कैंडल ही रहा हो। और being a woman, I mean for for a second I want you to just come out of this whole party prism and as a woman I want you to react on it कि आप, आप कैसे इसको डिफेंड करती है, टीएमसी में आप क्या बदलाव चाहेंगी, अगर कुछ चाहेंगी तो?
देखिए, ये, आ, ये जैसे बंगाल में, Bengal is a very strong woman oriented society, right? और ये जो आधे आधे से ज़्यादा वीडियोस आप देखते हैं, they are very, I mean I have seen out of every ten videos, I would say between eight and nine are made up. जैसे संदेश खाली, संदेश खाली का क्या इशू था कि लैंड ग्रैब का इशू था, लैंड ग्रैब का इशू था, लैंड कन्वर्जन का इशू था। जो उन्होंने कहा कि टीएमसी लीडर्स जाके इनको रेप किए, इनको वुमेन के बोले, We found, we got the videos saying all of them were fake. BJP paid women 2,000 rupees to say that they had been raped two, se-, 7 months ago, क्योंकि medical test ना लगे. So this entire Sandeshkhali incident, whatever it was, जैसे all of the media said, was completely false. It was not a woman. It might have been an issue with something else. It was certainly not an issue of rape. So that is false. Now, whenever something is true or something happens in West Bengal, I think we are among the states where we have almost zero tolerance to this. I know because I come from a rural constituency. And whenever these issues come to me, I know how hard we deal with it. Mm-hmm. So there is nothing in the TMC that I would want to change. Yes, in, you know, within, within the party structure, it would be wonderful. But that's like saying, you know, in the BBC, what would you change?
Yeah, I would say if you ask me.
Right there, you would say, if there are, so within the party structure, of course, mm.
Yeah, of course.
there are, there are small things when you're in, I mean, I'm district president, for example. Do I, do I think that there should be, uh, you know, better ways of redressal mechanism within the party when it comes to grass level? Yes, there may be, but that, those are issues that we fix as we go along. If you are saying that there's anything big systemic changes in the TMC that need to be brought about, no.
आप एकदम अदानी के, अदानी जी के सामने, मतलब अदानी के सामने एकदम फ्रंट फुट होके आप खेल रही है, मतलब आप बोल रही है उसके सामने ओपन होके। अगर मान लो कि कल अदानी अगर आए और सीएमओ बंगाल के आके बोले कि मुझे वहाँ इन्वेस्ट करना है वेस्ट बंगाल में, तो आप क्या करेंगे? मतलब टीएमसी का what is the stand of?
देखिए, we have no problem with anyone bringing investment anywhere. ठीक है, investment per se there is nothing wrong with. It is the method. It is the method. देखिए, कोई एयरपोर्ट का टेंडर हो रहा है, प्रॉब्लम क्या है? एक एक करके आप मुद्दा देखिए। अगर we have no problem with proper investors. So Adani का आप अगर देखें तो एयरपोर्ट का it is very clear कि कोई somebody has to bid for airports, you have to have experience in running airports. GMR was running, was running Bombay Airport, they were running it fine. Overnight, that was taken away with a gun to their head and given to Adani, GVK, where there was, he had no experience in running airports. How does that happen? So we have issues with that. If somebody wants to invest in any state and you want to invest by the proper way, there's no problem.
Paid period leaves जो होती हैं उसको लेकर क्या विचार है आपका? क्योंकि अगर हम स्मृति ईरानी की बात करें, जब उनसे पूछा गया था ये सवाल तो उनका कहा, उनका कहना था कि हैंडीकैप नहीं है ये होना ना, पीरियड्स होना, तो इसके ऊपर ऐसा हम सरकार ने ऐसा कोई विचार नहीं किया है। पर टीएमसी क्या सोचती है, क्या पेड पीरियड्स लीव होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए?
Look, we haven't got a, we haven't got a public, we haven't got a public statement out on it. There isn't any party statement out on this. So it's not right for me to comment on behalf of the party simply because we have not got an official party line.
No, per individually.
Look, individually, many, ev-, every woman's menstrual cycle, every wo-, woman's body is different. It should be a flexible thing where if you've got a problem with it, that there are ways that employers and there are ways in which working environments work around this issue. So definitely, I don't think if you're dying of a, a of cramps and you have dysmenorrhea, you, you have endometriosis, that you are forced to come into work, you know, dying. I've had people sitting next to me with hot water bottles clutching over because they can't take leave. Now that I think is not acceptable.
बस अब ये बिल्कुल ख़त्म कर ले रहे हैं। राजनीति में आपके दोस्त हैं किनके साथ आप उठना बैठना, क्योंकि बहुत सारे लोग आपसे दोस्ती करना चाहते होंगे, I am sure.
क्यों नहीं दोस्त? क्यों नहीं दोस्त है? सबके दोस्त, दुश्मन भी है दोस्त।
<laughs> दुश्मन तो हम लोग को पता है, आपके कौन दोस्त क्या, थोड़ा सा बस।
राजनीति में बहुत सारे दोस्त थे, मेरे पार्टी के अंदर दोस्त थे, मेरे दूसरे पार्टीज में, पार्टी के बाहर दूसरे पार्टी में बहुत सारे दोस्त थे।
हाँ, पार्टी के बाहर।
Why not?
हाँ, नहीं वही जानना चाह रहे थे, कौन आप लोग का वही camaraderie, young women coming to सब है।
बहुत बहुत सारे दोस्त थे, बहुत बहुत अच्छा है सबके, not not just women, men too. ऐसे नहीं है कि आप लोग सोचते हैं कि खाली विमेन विमेन के साथ फ्रेंड्स हो, विमेन विमेन के साथ फ्रेंड्स नहीं है, विमेन मेन के साथ भी फ्रेंड्स है।
ओके, या नहीं नहीं, हम लोग बिल्कुल नहीं चाहते वैसा हो। <laughs>
तो हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, क्योंकि कांग्रेस में हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, हमारे हाईबी, गौरव गोगोई, हाईबी, बहुत सारे फ्रेंड्स हैं हमारे यूथ कांग्रेस टाइम के बहुत सारे फ्रेंड्स हैं। दूसरे पार्टीज में अगर आप देखिए टीडीपी में बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, सब जगह फ्रेंड्स हैं और क्रॉस पार्टी लाइंस बीजेपी में भी बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, एनसीपी फ्रेंड्स हैं।
Do politicians have fun? I mean, you have fun because you know you have fun.
We have fun, of course we have fun. We have fun. Why not? We have fun. See, doing what we do, we have fun in what we do also.
It's very tough, हाँ।
We enjoy what we do also. It is not that आप सोचते हैं कि पॉलिटिशियन काम करते और फिर they have to go and unwind. ऐसा नहीं है। हम जो काम करते, if we didn't get enjoyment out of that, we would not be able to do it. So we get enjoyment in our work also. The love we get from people, the affection we get from people. People think कि elections बहुत hard work है। हाँ, hard work है, पर हम election time campaign भी हम enjoy करते हैं। लोगों से we meet, we meet so many people, they give us so much love and affection. That is also great, an energy booster. That is also gives you great adrenaline. You know, so every election that you go, yes, you're in the sun, it ages you five years, but you also get intense energy and intense love and intense connect and bonds with people. Mm. That also makes us go. So it's not like elect, uh, politicians काम करते फिर वो जाके एकदम पागलों के जैसे पार्टी करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वो जो हम करते हैं, हम डेली लाइफ भी इंजॉय करते हैं और हम हम रिलैक्स भी करते हैं।
नहीं, वो तो बात बिल्कुल सही है।
ठीक है, thank you very much,
बहुत शुक्रिया महुआ। Unapologetically Mahua Moitra, that was for your, uh, thank you Mahua for your time.
thank you, thank you so much, thank you.
Thank you everyone, बहुत शुक्रिया।
बहुत लेट हो गया, चलो थैंक यू.